नमस्कार, मेरा नाम है प्रियंका और आप देख रहे हैं News Tak. और इस समय मैं मौजूद हूँ संगम नगरी में, प्रायगराज का संगम, वो संगम जहाँ पे तीन नदी गंगा जमुना मिलती है, सरस्वती मिलती है। सरस्वती फिलहाल विलुप्त है, दिखती नहीं है, लेकिन तीन नदियों का यहाँ पे मिलन होता है। हमारे साथ कुछ नाव वाले यहाँ मौजूद है, इनसे हम बात करेंगे, जानेंगे इनकी समस्याएं क्या है, किस तरह से कोरोना के बाद, लॉकडाउन के बाद इनका जितना ये बिजनेस चलता था कितना उस पर प्रभाव पड़ा है और इन्हें क्या लगता है, इनकी क्या-क्या उम्मीदें हैं आने वाली सरकार से। बात करते हैं हम इनसे। सर, आपका नाम क्या है?
रोशन लाल।
आ, आप जब कोरोना हुआ उसके बाद लॉकडाउन हुआ, सब कुछ बंद हो गया, कितना आपका ये जो काम था उस पर प्रभाव पड़ा?
लगभग देखिए यहाँ योगी सरकार में लगभग सारे लॉकडाउन था भी लोग कुछ लोग यहाँ आते भी थे। ऐसा है कि मतलब उस समय मतलब हम लोगों का जो दिनचर्या था लगभग मतलब थोड़ा सा डाउन हुआ लेकिन फिर भी चलता रहा। और इस सरकार में लोग मतलब उसी भी राशन वगैरह मिलता था इस सरकार में ठीक है।
तो अभी अभी जब सब कुछ हट गया है, चीज़ें धीरे-धीरे पटरी पर वापस लौट कर आ रही है, तो क्या आपके जो काम है वापस से सुधर रहा है?
हाँ बहुत बढ़िया सुधर रहा है इस समय बढ़िया कमाई हो जा रही है।
हाँ सर, आपका क्या नाम है?
मुकेश निषाद।
आने वाली जो भी सरकार होगी उससे आपकी क्या-क्या उम्मीदें हैं? अगर आपको अपने कुछ बात कहनी हो आने वाली सरकार से तो आप क्या-क्या कहना चाहेंगे?
हम तो यही कहना चाहेंगे मैडम कि जो सरकार है इस समय या योगी मोदी जी हैं, ये देश को समझ लीजिए एक बच्चों की तरह संभाला है कोरोना काल में। अगर राशन का व्यवस्था नहीं देती तो बहुत लोग भूखे मर जाते। हम लोग को भी काम में रुकावट आ गया था, कम से कम खाने को दे तो रहे थे परिवार। राजा से क्या चाहिए, वो राजा है भाई, हम लोग प्रजा हैं। राजा से ही उम्मीद रहता है कि प्रजा खुश रहे, उनके राज में हम लोग खुश हैं।
तो जब कोरोना हुआ, लॉकडाउन हुआ, ये सब कुछ एकदम बंद हो गया था, आपका जो उस समय जो आपका जो जो आपका रोजी रोटी से चलता था उस पर कितना प्रभाव पड़ा?
काफ़ी प्रभाव पड़ा।
और अभी धीरे धीरे चीज़ें
सुधार आ रहा है, अब जो बिगड़ गया है उसको बनने में तो समय लगेगा ही, बाकी सुधार आ रहा है, चल रहा है, गाड़ी रुकी नहीं है। पहले कम कमाई होती थी, अब सही हो गई है, अपने दर पे आ रहा है धीरे धीरे और खुश भी हैं सब। हम तो यही गंगा मैया से भी प्रार्थना करेंगे कि योगी मोदी की सरकार बनी रहे हमेशा के लिए।
आप, आप यहाँ पे कितने समय से नाव चला रहे हैं?
हम हम यहाँ हमारा हो गया सोलह सत्रह साल।
सोलह सत्रह साल हो गए हैं। तो सोलह सत्रह सालों में और जब ये लॉकडाउन हुआ था, कोरोना हो गया था, हाँ, तो आपके बिजनेस पे, आपके काम पे कितना प्रभाव पड़ा?
मतलब उतना भी नहीं पड़ा अपना घर परिवार के लिए कमाने के लिए थोड़ा बहुत मिल जाता था मैडम। अपना घर परिवार चलता था। ये जो सरकार है मोदी मोगी इससे बढ़िया सरकार कोई नहीं है। लाखों में एक है ये योगी मोदी जो हैं इससे बढ़िया सरकार कोई नहीं चला सकता।
तो आपको आ, आप यहाँ पे कितने वक्त से नाव चला रहे हैं?
तीन साल।
तीन साल से। तो आने वाली जो भी सरकार है, आपको क्या लगता है कि किसकी सरकार बन सकती है और कौन जो है आपके, अगर उनको, अगर आपको उनके पास अपनी कुछ राय रखनी हो तो आप क्या रखना चाहेंगे?
राय बस यही है कि जो जिस तरीके चल रहा है बस इसी तरह चलना चाहिए और सरकार के बाद तो जो चल रहा है इस प्रेजेंट टाइम वही रहेगा।
अच्छा।
हम लोग यही लाना चाहते हैं।
अच्छा, क्यों?
इस सरकार में जो लाभ हमको मिला है नहीं मिल पाएगा।
अच्छा, किस किस तरह के आपको लाभ मिले थे?
कोरोना काल में जब हम लोग एक रुपया नहीं कमाए तो हमको फ्री राशन मिलता था और हम लोग का ये नौ नौ द्वारा एक हज़ार महीना मिलता था लॉकडाउन में, जब प्योर लॉकडाउन लगा था।
आपको अ, क्या लगता है कि आने वाली अ, इधर आ जाइए सर, आपको क्या लगता है कि आने वाली जो सरकार होगी वो किसकी हो सकती है और आपके कुछ कुछ मुद्दे जो आप चाहते हैं कि सरकार आप लोगों के लिए काम करे वो क्या क्या है?
हम लोगों का मुद्दा यह है कि हम लोगों को आरक्षण जो जो कि आरक्षण में हम लोगों का जैसे जब ये संविधान बना तभी हम लोगों का आरक्षण का प्रावधान है, लेकिन कुछ लोगों ने उसमें अड़ंगा डाल दी, इसलिए हम लोगों को आरक्षण नहीं मिला।
तो आप आने वाली सरकार से जिससे आपके नाव का जो काम है वो और बढ़ सके, क्या क्या कहना चाहेंगे?
आने वाली अब आने वाली सरकार में यह है कि हम लोगों के नाव के लिए एक लाख रुपए दे रहे हैं, उसमें चालीस परसेंट की सब्सिडी है, वो योगी सरकार दे रहे हैं। आने वाली सरकार में अब जो भी आएगा हम लोगों को लाभ मिलता रहेगा। बाकी दूसरी सरकार है वो सोचती है कि नहीं सोचती उसके बारे में अब तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन इनके बारे में तो ये कहना कि ये हमको दे रहे हैं। बाकी कोई सरकार है कि मिलता है कि नहीं मिलता है। अभी सरकार में तो हम लोग जैसे रोजी रोटी जैसे पहले थोड़ा कम था, इस समय थोड़ा ज़्यादा चल रहा है।
सर आप बताइए कि आपकी आपको क्या क्या समस्याएं होती है रोजमर्रा में? अब लॉकडाउन खत्म हो गया, कोरोना का को के बाद जब चीज़ें धीरे से सुधर रही है, तो आपको दिन में क्या क्या समस्याएं होती हैं?
कोई समस्या नहीं है।
कोई समस्या नहीं। वापस से जिस जैसे पहले 2019 से पहले जो आते थे यहाँ पे सवारी मिलती थी आपको, सेम अब सवारी वैसे मिलनी शुरू हो गई है?
हाँ हाँ वैसे मिलना शुरू हो गया है।
तो अच्छा, आपको क्या लगता है कि आने वाली सरकार जो है वो किसकी हो सकती है?
जो है योगी मोदी के रहेगी और क्या। इसमें गरीबों को फ़ायदा है और क्या। और कोई समस्या हम लोग को नहीं है। जैसे
अच्छा, आपको आपको सरकारों ने किस तरह से मदद करा?
हम लोग को राशन पानी दिया, लॉकडाउन में नाव बंद रही तो एक दो महीना बंद रही, फिर उसके बाद चालू हो गया है। तो कोई अब दिक्कत नहीं है। नहीं।
अच्छा, आप मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप पूरा दिन यहाँ नाव चलाते हैं तो तकरीबन आप बारह तेरह घंटे हम मान लेते हैं कि करते हैं आप, तो जैस कुछ और सुख सुविधा जो आप चाहते हो कि चीज़ें हो जाए जिससे आपको और भला हो सके?
सुविधा यही हम लोगों को जो है, पहली तो ये जो बदमाश हैं, दो नंबर के, कोई भी हो, यहाँ का कोई भी गुंडा हो या बदमाश हो, उनसे सब छुटकारा पाए हुए हैं उनके राज में।
कौन?
अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि जितने भी यहाँ पे गुंडे या मवाली वगैरह आते हैं।
यहाँ पे नहीं, जो भी पहले दबंग ही था वो ख़त्म हो गया है।
अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी और योगी जी की जो सरकार आई है, मोदी योगी और बीजेपी की पूरी सरकार बनी है, उससे शांति है उस
उनसे सबको शांति है। प्रशासन भी सही है, प्रशासन भी अपना सही है, टाइट है। किसी को कोई गलत काम करने नहीं देती और न कोई सोच रहा है कि हम करें उनके राज में।
अच्छा, तो कुछ कुछ अगर अ, उसके अलावा और अ, आप जब यहाँ पे काम करते हैं तो आपको जब दिन में लोग, आप हजारों लोगों से मिलते होंगे, लोगों की बातचीत से आपको क्या लगता है किसकी सरकार बन सकती है?
बातचीत से तो यही लगता है कि सरकार यही ये थी और यही रहेगी। जो लोग यहाँ आते हैं बस यही, आप ये दिल्ली से आए थे वो हमको बता रहे थे कि वहाँ पे आम जनता की पार्टी है, लेकिन वो चाहते हैं कि योगी जी की पार्टी है, पर यहाँ पर इन्हीं की पार्टी रहेगी, योगी जी की।
अच्छा, तो मतलब आप कह रहे हैं कि योगी जी की पार्टी जो है वो एकदम सही है, तो वो आने वाले वक्त में जीत सकती है। सर, आपको क्या लगता है कि कौन जीत सकता
देखिए, ये केंद्र बिंदु है संगम। यहाँ इंडिया के कोने कोने से लोग, जो जो जानकारी हम लोग दे पाएँगे कोई शायद नहीं दे पाएगा। यहाँ हम लोग जितने भी लोग आते हैं, हम लोगों से पूछते हैं भैया आपकी मतलब क्या राय है, तो उन लोगों से राय मिल जाता है भाई कौन सी सरकार है। कुछ लोग ऐसे भी आते हैं जो कि मतलब जैसे भाई जातिवाद तो जानते ही चल रहा है, जो यादव है वो तुरंत कहते हैं नहीं हमको साइकिल के चाहिए, लेकिन और बाकी जितने भी लोग आते हैं सिर्फ बीजेपी का नाम लेते हैं।
है? आप जो हैं और कोई आपके ऐसी, आप में से किसी की भी कोई ऐसी समस्या नहीं है, अब नाव में कोई तकलीफ होती हो कि सरकार से मदद नहीं मिली हो, या फिर आप नाव स्पेसिफिक अगर आपकी नाव की बात करें तो आप नाव वालों को कोई समस्या कुछ नहीं होती?
समस्या जैसे मान पहले था कोई समस्या था, अब इस समय एक लाख रुपए हम लोगों को प्रावधान में दिए, मतलब सब्सिडी में चालीस परसेंट का छूट है। अगर एक लाख लेते हैं हम लोगों को साठ साठ हज़ार रुपये जमा करना पड़ेगा, बाकी तो सब्सिडी में। हाँ।
मतलब हमने यहाँ नाव वालों से बात करी और अधिकतर इन सबका यही कहना है कि इन्हें अब इस सरकार में कोई ऐसी समस्या नहीं है, सब एकदम अच्छा चल रहा है, बढ़िया चल रहा है। लॉकडाउन और कोरोना के बाद अब जो है धीरे-धीरे इनकी जो वापस से जो गाड़ी है वो पटरी पर लौट कर आ रही है। आपके इस वीडियो पे क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और हाँ, News Tak को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आने वाले वक्त में ऐसे ही ग्राउंड रिपोर्ट आपको और भी मिलेंगी। मेरा नाम है प्रियंका और कैमरे के पीछे मेरे साथ मौजूद है दीपक।